जी, इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं कि जो एरर्स हैं वो कितनी किस्म की होती हैं और हमें किस किस किस्म की एरर से पाला पड़ेगा, ठीक है, जब प्रोग्रामिंग करेंगे। अब मैं आपको मैं कुछ एरर्स का बताऊंगा और कुछ मैं छोड़ने वाला हूं। आपकी छोटी सी असाइनमेंट एक और आज की ये भी है कि types of errors in Python and how to deal with those errors, ठीक है। Let's begin. मैं यहाँ पे एक नई फाइल बनाता हूँ जिसका नाम रखते हैं बारह एरर्स डॉट पी वाई। और यहाँ पे सबसे पहली एरर क्या होती है जो अक्सर औकात हमारे पास बार बार आती है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ इफ, मैं यहाँ पे पहले x लिखता हूँ, x is equal to five, if x is greater than three, मैं यहाँ पे लिखता हूँ print x is a positive value। मैंने ये लिख दिया। अब यहाँ पे जब हम ये वाली चीज को प्रिंट करते हैं तो सबसे पहली एरर हमारे पास क्या आती है जनाब? इंडेंटेशन एरर। ये एरर है एक सिंटैक्स की एरर, यानी कि Python के साथ हम बात नहीं कर पा रहे, समझ आई? तो इसको पहली एरर हम बोलते हैं, ये एरर होती है syntax error भी कह सकते हैं इसे, और एरर, सही है। यहां पे समझ आ गई इस एरर की, पहली एरर ये होगी। सेकंड एरर पे चलते हैं और इसको रिजॉल्व कैसे करेंगे, हम गलती ढूंढेंगे कि क्या गलती है यहां पे, ठीक है, वो ये इंडेंटेशन थी, राइट, समझ आ गई बात की। अब दूसरी एरर क्या होती है, हम यही कोड मैं दोबारा लिखता हूं और यहां पे प्रिंट कर देता हूं और यहां पे मैं लिखता हूं y is positive value। हमारे पास y डिफाइंड नहीं है, ठीक है, और मैं इसको यहां पे प्रिंट करता हूं तो आप चेक करें x is positive value and y is positive value, हालांकि y डिफाइंड ही नहीं है। तो ये एरर Python आपको हाईलाइट नहीं करेगा, ये आपने खुद प्रोग्रामिंग करते हुए देखनी है। इसको बेसिकली मैं तो इसको क्या बोलता हूं, ह्यूमन एरर, लेकिन इसको लॉजिकल एरर बोला जाता है कि लॉजिक ही नहीं बनता उस चीज का, ठीक है। अब इसी वजह से आपने खुद से देखना है कि y है कि नहीं है वहां पे। तो इसको मैं मतलब जो हमसे एरर हो रही है, जो कोडिंग से हम एरर कर रहे हैं। फिर हमारे पास होती है एक और एरर, मैं यहाँ पे लिखता हूँ np dot S Q R T और मैं नाइन का स्क्वायर लेना चाहता हूँ इसके अंदर और मैं इसको प्रिंट करता हूँ। लेट्स सी, इस तरीके से। और मैं बाकियों को कमेंट आउट कर देता हूँ यहाँ पे ताकि मेरे पास बाकी मसला ना करे, और इसको मैं रन करता हूँ। एनपी इज नॉट डिफाइंड, ठीक है। और अक्सर औकात ये एरर इस तरीके से भी लिखी जाती है कि RuntImeError या module not found error, module नहीं है इसके अंदर, ठीक है। वो होता है कि आपको लाइब्रेरी भी इंस्टॉल करना पड़ती है, राइट। हमने यहाँ पे इंपोर्ट numpy as np करना था, ठीक है। तो इसको हम रन टाइम और मॉड्यूल नॉट फाउंड एरर बोलते हैं। कि रन, रन करते वक्त ये मसला कर रही है कि कोड ठीक लिखा हुआ है but there is something wrong with the आपके जो एरर types हैं। इसी के बाद आपके पास और काफी एरर types होती हैं, ठीक है। ये तीन बेसिक मैंने आपको इस वजह से बताई हैं ताकि आपको पता चले कि एरर्स किस तरीके से फाइंड आउट की जाती हैं। मैं नाम बता देता हूँ बाकी एरर्स के भी, and then you have to find those errors. Sorry, अच्छा, एक होगी जनाब syntax error जो मैंने आपको करके दिखाया यहाँ पे, ठीक है। दूसरा हो सकता है आपका NameError, कि एक नेम मौजूद ही नहीं है, ना ग्लोबल नेम है ना लोकल नेम है, यानी कि ना नेस्टेड के अंदर है ना जो मेन हमारे पास वेरिएबल है उसके अंदर है। फिर आपके पास TypeError आती है, फिर आपके पास ValueError होती है। ये छोटी छोटी एरर्स हैं जिनके साथ आपका पाला पड़ेगा। IndexError, याद है हमने कल जब इंडेक्सिंग देख रहे थे तो उसके अंदर हमारे पास छह इंडेक्स थे, हमने सातवां लगाना चाहा, वो कहता है इंडेक्सिंग एरर है, वो इंडेक्सिंग एरर होती है। फिर हमारे पास KeyError भी होती है, KeyError के बाद हमारे पास एट्रीब्यूट एरर भी होती है, और उसके बाद हमारे पास zero division एरर, ये बड़ी मशहूर है। क्यों मशहूर है? एक को जीरो पे डिवाइड कर सकते हैं हम, इसका आंसर क्या होता है आपको भी पता है, क्या आंसर होता है एक को जब जीरो पे डिवाइड करते हैं? बिल्कुल, चले कम से कम इतनी मैथमेटिक्स सभी को आती है, दैट्स गुड। फिर एक और एरर होती है फाइल नॉट फाउंड एरर। ये वो वाली एरर है जब आपको Python की कोडिंग का पता नहीं होता, लेकिन आप चैट जीपीटी से कोड पूछ के कहते हैं कि मैंने वो करना है, मैंने ये करना है, आपको पाथ्स का नहीं पता होता, फाइल हैंडलिंग का नहीं पता होता, जो हम अगले लेक्चर में देखने वाले हैं। तो ये तब एरर आती है जब आप फाइल आपके पास इंपोर्ट नहीं हुई होती लेकिन आप सारा कोड रन कर रहे होते हैं, तो this is called file not found error, ठीक है। फिर एक और एरर होती है ImportError के नाम से, जब आपकी इंपोर्ट स्टेटमेंट जो है वो फेल कर जाती है। फिर आपके पास there are many error, memory error एक होती है, मेमोरी एरर क्या करती है, जब आप अपने पीसी की हिम्मत से ज्यादा उस पर काम लाद देते हैं तो तब वो एरर आती है, यानी कि रैम कम है लेकिन आप बड़े-बड़े उससे काम करवा रहे हैं तो वो आपके पास एरर आना स्टार्ट हो जाती है। फिर आपके पास टाइम आउट एरर एक होती है जो मशीन लर्निंग के अंदर आपको आएगी, यानी कि जब आप एक चीज को रन कर रहे हैं उसका टाइम आउट हो गया, यानी कि आपने एक लिमिट लगाई कि तीन मिनट तक ये चले, अगर हमारे पास रिजल्ट आए ठीक है, अदरवाइज टाइम आउट हो जाए, तो अक्सर औकात पहले भी उसका टाइम आउट हो जाता है ड्यू टू सम एरर्स। खैर इस तरह काफी और एरर्स हैं, आप खुद से सर्च कीजिएगा। और इसकी एक अगर आपको स्लाइड बनाने का पता है पावर पॉइंट के अंदर कैसे बनाई जाती है, सो प्लीज वो जरूर बनाइएगा। कैनवा को यूज करके भी बना सकते हैं और अब वैसे भी बना सकते हैं। कैनवा से बात याद आई, कैनवा का अगर आपके पास dot E D U dot P K का ईमेल है या यूनिवर्सिटी का डॉट ई डी यू वाला कोई ईमेल है तो कैनवा आप फ्री में प्रो वर्जन ले सकते हैं। कैसे, उस पर हम इंशाल्लाह किसी दिन डिस्कशन करेंगे। तो ये आपकी अगली असाइनमेंट ये है कि आपने एरर टाइप्स देखनी है। बाय द वे जब आप कोडिंग करते हैं तो आपको डिफरेंट किस्म की एरर से पाला पड़ता है, तो इंशाल्लाह वन बाय वन करके हम वो एरर्स भी देखने वाले हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया जी आपको? होपफुली इसकी समझ आ गई होगी कि एरर्स कुछ होती हैं और उनको कैसे डील करना है, उसके नाम रखे होते हैं। यार नाम ना भी रखे हो ना, आपको पता होना चाहिए एरर को कैसे रिजॉल्व करना है, राइट।